और परीक्षा सुचारू रूप से चल रही थी। इतने में अचानक जो है 20-25 की संख्या में मुँह बांध करके दो बदमाश घुसे और बच्चों से मारपीट करने लगे।
जौनपुर में एक सनसनीखेज खबर सामने आई है। यहां 12वीं में पढ़ने वाले एक छात्र की कॉलेज कैंपस में पीट पीट कर हत्या कर दी गई। वह प्रैक्टिकल देने के लिए कॉलेज गया था। आरोप है कि उसकी क्लास के एक छात्र ने उसकी प्रैक्टिकल फाइल फाड़ दी। इसी को लेकर दोनों के बीच झगड़ा हुआ। विवाद बढ़ा तो आरोपी छात्र ने अपने 20-25 साथियों को बुला लिया। मुंह बात कराए लड़कों ने लाठी डंडे से तब तक पीटा जब तक कि वह बेहोश नहीं हो गया। मारपीट का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है। सूचना पर पहुंचे परिजन घायल छात्र को हरहुआ सीएचसी ले गए, जहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। उधर प्रिंसिपल ने कहा कि इंस्पेक्टर को फोन किया था, लेकिन उन्होंने कॉल रिसीव नहीं किया। कुछ देर बाद खुद फोन किया और समय नहीं होने की बात कह फोन काट दिया। जलालपुर थाना क्षेत्र में नेवादा गांव के रहने वाले उपेंद्र यादव का बेटा मिथिलेश यादव 12वीं का छात्र था। वह आज बोर्ड की प्रैक्टिकल परीक्षा देने के लिए कॉलेज गया था। परिजनों ने बताया कि मिथिलेश और प्रियांशु एक क्लास में पढ़ते थे। मिथिलेश की फाइल प्रियांशु ने फाड़ दी। इसी को लेकर दोनों में विवाद हो गया। विवाद बढ़ा तो प्रियांशु ने अपने दोस्त हिमांशु, अंतिम साहिल, रवि और नीरज को बुला लिया। मौके पर पहुंचे दोस्तों ने प्रियांशु के साथ मिलकर मिथिलेश की लाठी डंडों से उसकी जमकर पिटाई की। मिथिलेश को तब तक मारते रहे जब तक वह बेहोश नहीं हो गया। इसके बाद वह वहां से फरार हो गए। मिथिलेश के परिजनों ने सवाल उठाया कि जब कॉलेज में मारपीट की जा रही थी तब वहां के शिक्षक और प्रधानाचार्य कहां थे? अगर थे तो उन्होंने दबंग छात्रों को रोकने की कोशिश क्यों नहीं की? छात्र मारपीट करने के बाद वहां से फरार हो गए, लेकिन किसी ने भी उन्हें पकड़ने की हिम्मत नहीं की। बताया जा रहा है कि दबंग छात्रों से कॉलेज के शिक्षक और प्रधानाचार्य भी डरते हैं। इसी कारण कोई भी अपने कक्षा से बाहर तक नहीं निकला।